कोई व्यक्ति भारतीय विधायिका में एक साथ Two houses यानी कि दो सदनों का सदस्य बना रह सकता है क्या? जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित कुमार मौर्य और आप देख रहे हैं maurya technical support YouTube channel, जिसमें आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्या कोई व्यक्ति भारतीय विधायिका में एक साथ Two houses का मेंबर यानी कि दो सदनों का सदस्य बना रह सकता है। तो इस वीडियो में हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। तो जो भारतीय विधायिका है इसमें मुख्यतः चार हाउसेज हैं, ठीक है, यानी कि चार सदन हैं। केंद्रीय विधायिका में दो सदन और राज्य विधायिका में दो सदन। केंद्रीय विधायिका में लोकसभा और राज्यसभा और राज्य विधायिका में विधानसभा और विधान परिषद। तो भारतीय जो राजनीति है इसके में क्या किया गया है कि जो ये चारों सदन हैं, चारों हाउसेज हैं, इनके मेंबर्स को लाभ का पद नहीं माना गया है, ठीक है। यानी कि अगर कोई व्यक्ति किसी हाउस का सदस्य है तो भी वो दूसरे हाउस का चुनाव लड़ सकता है या फिर दूसरे हाउस के लिए नॉमिनेट हो सकता है, ठीक है, दूसरे हाउस के मेंबर के लिए। तो ऐसी स्थिति में इस तरीके की संभावना बन जाती है, घटना बन जाती है कि कोई व्यक्ति एक सदन का सदस्य है, उसके बावजूद भी वो दूसरे सदन में चुन लिया जाता है या नॉमिनेट हो जाता है। तो ऐसी स्थिति बनने पर क्या होगा, इसके लिए जो हमारा लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन है उसमें कुछ बातें बताई गई हैं। हालांकि एक व्यक्ति एक साथ अधिक दिनों तक दो हाउसेज का मेंबर नहीं रह सकता। तो इसके बारे में क्या प्रावधान है वो बारी-बारी से समझ लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं लोकसभा और राज्यसभा के बारे में। तो अगर कोई व्यक्ति लोकसभा का मेंबर है और वो राज्यसभा का चुनाव लड़ता है और राज्यसभा का चुनाव जीत जाता है या फिर राज्यसभा के लिए नॉमिनेट हो जाता है, तो वैसी स्थिति में उसकी लोकसभा की सीट ऑटोमेटिकली खाली हो जाएगी, वो ऑटोमेटिकली वहाँ से हट जाएगा और वो राज्यसभा का मेंबर बना रह जाएगा। और अगर कोई व्यक्ति राज्यसभा का मेंबर है और वो लोकसभा का चुनाव लड़ता है और जीत जाता है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि राज्यसभा की सीट अपने आप खाली हो जाएगी उसकी और वो लोकसभा का मेंबर बना रह जाएगा। यानी कि बाद में जो वो चुनाव जीतेगा उस पद पर रह जाएगा और पहले वाली पद खाली हो जाएगी। वहीं अगर कोई व्यक्ति लोकसभा में दो जगह चुनाव लड़ता है, क्योंकि आप जानते हैं कि कोई व्यक्ति अगर चाहे, कोई कैंडिडेट चाहे तो लोकसभा के चुनाव में दो जगह से दो सीटों से चुनाव लड़ सकता है। तो अगर ऐसी स्थिति आती है कि वो दोनों जगह से चुनाव जीत गया है तो उसको चौदह दिनों के अंदर एक सीट छोड़ना पड़ता है। यानी कि उसको बताना पड़ेगा चुनाव आयोग को कि मैं इस सीट पर रहना चाहता हूँ और दूसरा सीट छोड़ना चाहता हूँ, ठीक है। वहीं तीसरी जो कंडीशन है उसमें क्या होता है कि हो सकता है कोई व्यक्ति लोकसभा का मेंबर हो और उसने विधानसभा का चुनाव लड़ा हो, ठीक है, और चुनाव जीत गया, या फिर वो विधानसभा का मेंबर है और लोकसभा का चुनाव लड़ा और वो जीत गया, तो ऐसे स्थिति में क्या होगा कि उसको चौदह दिनों के अंदर बताना होगा चुनाव आयोग को कि मैं किसका सदस्य रहना चाहता हूँ, नहीं तो ऐसी स्थिति में उसके लोकसभा की सीट खाली हो जाएगी और वो विधानसभा का मेंबर बना रह जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके का सिस्टम बनाया गया है। तो अगर हम इन सभी चीज़ों को बहुत ही छोटे शब्दों में समझें तो अगर कोई व्यक्ति एक साथ दो सदनों का सदस्य बन जाता है, यानी कि Two houses का मेंबर बन जाता है, तो उसे एक हाउस जो होगी यानी कि एक सदन होगा उसकी मेंबरशिप छोड़नी होगी और एक पर ही वो रह सकता है, दो पर एक साथ वो नहीं रह सकता। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक का बटन जरूर दबा दें, वीडियो शेयर करें और हमारे वीडियोज़ के बारे में, चैनल्स के बारे में जो भी सोचते हैं उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है, आप कुछ पूछना चाहते हैं तो उसे भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो वीडियो को हमेशा शेयर करते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब तो आपने किया ही होगा, ये हमारी पूरी उम्मीद है। तो इस वीडियो को देखने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।